Hello dear students, welcome to Success Classes Technical Education. आज फंडामेंटल ऑफ मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आपकी जो यूनिट नंबर फिफ्थ चल रही है बच्चों, उसका जो थर्ड चैप्टर चल रहा है मैकेनिकल एक्चुएशन सिस्टम, उसका लास्ट टॉपिक आज बच्चों आपके लिए लेकर आया हूँ। लास्ट टॉपिक आपका बचा हुआ बेल्ट ड्राइव। बेल्ट ड्राइव बच्चों आज आपको पढ़ाया जाएगा। इसके बाद जो आपका चैप्टर बचेगा वो बचेगा मेजरमेंट। एक चैप्टर रह जाएगा, तीन चैप्टर मतलब ये मान के चले कि पिछहत्तर परसेंट सिलेबस आपका फिफ्थ यूनिट का आज कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर है? तो चलता हूं बच्चों बेल्ट ड्राइव पर। सबसे पहले आपको समझाऊंगा कि बेल्ट ड्राइव होती क्या है, कितने टाइप्स की होती है, क्या एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है, एप्लीकेशन कहाँ कहाँ है, सब चीजें आपको समझाई जाएगी। ठीक है बच्चों, तो देखिए सबसे पहले बात करेंगे बेल्ट ड्राइव की। बेल्ट ड्राइव में होता क्या है? बेल्ट ड्राइव में बच्चों जैसे गियर से पावर ट्रांसफर होती है, इसी तरीके से हम बेल्ट से भी पावर को ट्रांसफर करते हैं। बेल्ट भी पावर को ट्रांसफर करने के काम आती है। एक शाफ्ट से दूसरी शाफ्ट पर पावर को ट्रांसफर करने के लिए हम बेल्ट का यूज करते हैं। अब आप कहोगे सर जब हम गियर का यूज करते हैं तो बेल्ट का यूज क्यों कर रहे हैं? भाई मैंने जब गियर पढ़ाया था मैंने आपको ये बताया था कि गियर वहां यूज होगा जहां पर शाफ्ट के बीच की डिस्टेंस कम होगी। अगर शाफ्ट के बीच की डिस्टेंस ज्यादा हो जाएगी तो वहां गियर यूज नहीं कर सकते। अब वहां गियर नहीं यूज करेंगे तो क्या यूज करेंगे? वहां यूज करेंगे बच्चों बेल्ट, बेल्ट ड्राइव। क्लियर है नहीं? इसमें क्या होता है, जैसे मान ले दो शाफ्ट है, उन दो शाफ्ट की डिस्टेंस ज्यादा है तो हम उस पर पुली चढ़ा देते हैं। क्या चढ़ा देते हैं? पुली। और उस पुली के ऊपर बेल्ट ऐसे चढ़ाएंगे और उससे आपकी पावर ट्रांसफर होने लगी। जैसे कि अगर आपको इसका बढ़िया एग्जाम्पल देखना है तो आटा चक्की आप देखना, आटा चक्की में आप जाके देखेंगे, आटा चक्की में बेल्ट के थ्रू पावर ट्रांसफर होती है। एक शाफ्ट से दूसरी शाफ्ट पर आप बेल्ट से पावर ट्रांसफर करते रहते हैं। इंजन आपके पास एक होता है, उसी इंजन से आप आटा चक्की भी चलाते हैं, मसाला पीसने की चक्की भी चला लेते हैं, तेल निकालने की जो मशीन है वो भी चला लेते हैं। एक ही एक ही इंजन से काम चल जाता है। बस आप क्या करते हैं, अलग अलग शाफ्ट से पावर को ट्रांसफर करते रहते हैं। क्लियर है नहीं? तो मेन इसका जो प्रोसीजर है वो यही है कि अगर शाफ्ट के बीच की डिस्टेंस ज्यादा होती है तो वहां पर पावर को ट्रांसफर करने के लिए हम बेल्ट का यूज करते हैं। अब जैसे गियर था, गियर में हम लुब्रिकेंट का यूज करते थे कि भाई फ्रिक्शन कम से कम होना चाहिए, तब जाके पावर ट्रांसफर करेंगे तो अच्छा होगा। यहां पर फ्रिक्शन मैंडेटरी है, यहां लुब्रिकेशन का यूज नहीं होगा। अगर फ्रिक्शन नहीं होगा तो आपकी पावर ट्रांसफर नहीं होगी। पुली और बेल्ट, जो आपकी पुली और बेल्ट होगी दोनों कॉन्टेक्ट में होगी, उन दोनों के कॉन्टेक्ट पॉइंट पर फ्रिक्शन होना चाहिए। अगर फ्रिक्शन नहीं होगा तो आपकी बेल्ट स्लिप हो जाएगी वहां से। क्लियर है नहीं? ये ध्यान रखना है। तो पॉइंट टू पॉइंट देखिए बच्चों, पढ़ के बताता हूं आपको। To transmit power from one shaft to another, pulley are mounted on two shaft. एक शाफ्ट से दूसरी शाफ्ट पर पावर को ट्रांसफर करने के लिए हम दोनों शाफ्ट पर क्या लगाते हैं? पुली लगाते हैं। ठीक है नहीं? और pulley are then connected by an endless belt passing over the pulley.
और उसके बाद उसके ओवर, उसके ऊपर इस तरह से बेल्ट को पास करेंगे। तो जैसे एक पुली आपकी ये हो गई, एक पुली आपकी ये हो गई, इसके ऊपर इस तरह से बेल्ट को पास करेंगे, एंडलेस आपकी जो है पुली होगी और इस तरह से वो पावर को ट्रांसफर करेंगे। क्लियर है नहीं बच्चों? इस तरह का सिस्टम आपका बनेगा। ये एक शाफ्ट हो गई, ये दूसरी शाफ्ट हो गई, शाफ्ट के ऊपर ये पुली, एक पुली ये और पुली के ऊपर बेल्ट, ये अरेंजमेंट आपका बच्चों बनेगा। ठीक है नहीं? The connected belt is kept in tension. जो आपकी बेल्ट होगी बच्चों वो किसमें होगी, उसके अंदर टेंशन होगी, टेंशन क्रिएट होगी, तभी वो पावर को ट्रांसफर कर पाएगी। क्लियर है नहीं? Pulley transfer to the other without slip. जितनी ज्यादा टेंशन बेल्ट के अंदर क्रिएट होगी उतनी ही आपकी जो बेल्ट होगी उसकी स्लिप होने की कंडीशन कम हो जाएगी। अगर बेल्ट के अंदर आपका क्या रहेगा, जो आपकी बेल्ट है, अगर बेल्ट के अंदर क्या रहेगा, बेल्ट के अंदर आपका टेंशन कम होगी तो वहां पर स्लिप की कंडीशन ज्यादा हो जाएगी। स्लिप की स्लिप की जो रिक्वायरमेंट है कि स्लिप बाय बेल्ट स्लिप हो जाती है पुली से, तो उसके चांस ज्यादा बढ़ जाएंगे। ठीक है नहीं? तो बेल्ट के अंदर ज्यादा टेंशन होनी जरूरी है। क्लियर है बच्चों? और जो स्पीड है बच्चों, आप जैसे अब मैंने बताया था गियर में क्या बताया था कि गियर में एक छोटा गियर ले लें, एक बड़ा गियर ले लें, एक में नंबर ऑफ टीथ कम है, एक में नंबर ऑफ टीथ ज्यादा है, तो आप क्या कर सकते हैं, उसकी स्पीड को कम या ज्यादा कर सकते हैं। बताया था नहीं कि आरपीएम आप दूसरे शाफ्ट के कम या ज्यादा कर सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ भी जो पुली आपने लगाई है उस पुली के साइज से आप क्या कर सकते हैं, पावर को कम या ज्यादा ट्रांसफर कर सकते हैं, शाफ्ट की आरपीएम को कम या ज्यादा कर सकते हैं। क्लियर है बच्चों? ये है। तो belt drive are types of frictional drive use for transferring power from one shaft to another by means of pulley which rotate at the same speed और द डिफरेंट स्पीड. यानी बेल्ट ड्राइव फ्रिक्शनल ड्राइव है, इसमें फ्रिक्शन होना जरूरी है, फ्रिक्शन होगा तभी पावर आपकी ट्रांसफर होगी, और आप सेम स्पीड को भी ट्रांसफर कर सकते हैं या डिफरेंट स्पीड को कम या ज्यादा भी कर सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। अगर आप पुली का साइज, दोनों पुली का साइज सेम रखेंगे तो जब पावर ट्रांसफर होगी बच्चों वो सेम स्पीड से होगी। अब एक पुली का साइज छोटा होगा, एक पुली का साइज बड़ा होगा, तो वहां पर आपकी स्पीड वेरी करेगी, वो चेंज हो जाएगी। क्लियर है बच्चों? अब मैं आपको डायग्राम दिखाने जा रहा हूं बच्चों, देखिए डायग्राम में आप देखिएगा यहाँ पर ये है driver pulley. Driver pulley, driver pulley मतलब ये जो इसकी शाफ्ट है, ये इसकी शाफ्ट किसी मोटर से रोटेट हो रही है और इस शाफ्ट से मुझे इस शाफ्ट पर पावर को ट्रांसफर करना है, तो ये हो गई आपकी ड्राइवर पुली। क्या होगी? ड्राइवर पुली। तो ड्राइवर पुली बच्चों आपकी इस तरह से देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो रोटेट कर रही है ये इस तरह से आपकी क्लॉकवाइज रोटेट कर रही है। तो जब ये क्लॉकवाइज रोटेट करेगी बच्चों तो ये जो बेल्ट है ये यहाँ पर इस, इसमें पावर ज्यादा होगी, इसमें पावर कम होगी, होगी या नहीं होगी? क्योंकि इसे तो मोटर ऑपरेट कर रहा है और ये वाली ड्राइवर पुली तो इसे फॉलो कर रही है। तो यहाँ से बेल्ट से जब पावर ट्रांसफर होगी तो ये भी क्लॉकवाइज आपकी रोटेट करेगी। ठीक है नहीं? नीचे वाली साइड आपकी टाइट होगी। देखिए जिस साइड ड्राइवर पुली होगी, ड्राइवर पुली ड्राइवर पुली से ड्राइवर पुली ड्राइवन पुली से जिस साइड से बेल्ट को खींचेगी, भाई आप देखिए दोनों रोटेट कर रही है इस डायरेक्शन में, और ये ड्राइवर पुली क्या करेगी, इसे अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगी, तो जिधर ये खींचने की कोशिश करेगी उधर आपकी टाइट साइड होगी, इधर टेंशन ज्यादा होगी। और यहां पर खींचकर फिर जब ड्राइवर से ड्राइवर पर शिफ्ट होगी, जो बेल्ट ड्राइवर से ड्राइवर पर जाएगी उस पर आपकी जो वो कहलेगी स्लैक साइड, यहां पर टेंशन कम होगी। ध्यान रखिएगा जो आपका मोशन होगा, जब आपकी जो बेल्ट होगी, जो आपका जो डायरेक्शन ड्राइवर से ड्राइवर की ओर आ रही है बेल्ट, वो टाइट साइड होगी, और जो ड्राइवर से ड्राइवर से ड्राइवर की ओर जा रही है वो आपकी स्लैक साइड होगी। आपको भी दिख रहा होगा, देखिए ये बेल्ट खिंची हुई है, ये थोड़ी आपको लूज नजर आ रही है, लूज नजर आ रही है नहीं आ रही है? तो यहां पर आप ध्यान रखिएगा बच्चों कि ड्राइवर से ड्राइवर की ओर आने वाली जो शाफ्ट होगी वो टाइट होगी, और ड्राइवर से ड्राइवर की ओर जाने वाली जो शाफ्ट होगी वो स्लैक साइड होगी, उसके अंदर टेंशन कम होगी, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है नहीं। और जो टेंशन है आपकी बेल्ट में वो किस पर डिपेंड करेगी, वो डिपेंड करेगी बच्चों जो आपकी ये शाफ्ट है, ये शाफ्ट या ये वाली शाफ्ट इस पुली पर कितने कॉन्टेक्ट में है। जितना ज्यादा कॉन्टेक्ट, जैसे ये मान लीजिए ये पॉइंट है, ये देखिए ये इतना एंगल बना रही है, इतने एंगल के कॉन्टेक्ट में है, तो ये एंगल जितना ज्यादा होगा आपकी बेल्ट पुली पर जितने ज्यादा कॉन्टेक्ट में होगी, जितना ज्यादा कॉन्टेक्ट एंगल होगा उतने ही टेंशन ज्यादा होगी। ये एंगल कम होगा तो आपकी टेंशन भी कम होगी, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है बच्चों। तो ये था आपका बेल्ट ड्राइव कि बेल्ट ड्राइव से किस तरह से पावर को ट्रांसफर की जाती है। अब आता है टाइप्स ऑफ बेल्ट ड्राइव। तो देखिए आपकी पांच तरह की बेल्ट होती है बच्चों, open belt drive, open belt drive, cross belt drive, step cone pulley और step cone drive, fast and loose pulley, और एक आता है जोकी पुली ड्राइव। पांच तरह की बेल्ट रहती है, कौन सी बेल्ट कहाँ यूज होती है, कौन सा सिस्टम कहाँ यूज होगा, वो आपको मैं सारा बताऊंगा। सबसे पहले बात करेंगे बच्चों ओपन बेल्ट ड्राइव की। किसकी बात करेंगे? ओपन बेल्ट ड्राइव की। ओपन बेल्ट ड्राइव कहाँ यूज होगी? जब आपको मान लिया आपकी ड्राइवर शाफ्ट और ड्राइवन शाफ्ट, जिस डायरेक्शन में आपकी ड्राइवर शाफ्ट घूम रही है उसी डायरेक्शन में अगर आपको ड्राइवन शाफ्ट घुमानी है, यानी अगर ड्राइवर शाफ्ट क्लॉकवाइज है और ड्राइवन को भी क्लॉकवाइज घुमानी है, तो अगर दोनों को सेम डायरेक्शन में रोटेट कराना है तो आप ओपन बेल्ट ड्राइव का यूज करेंगे, ये ध्यान रखना है, ठीक है नहीं। तो देखिए in this type of belt drive the belt is employing when the two parallel shaft have to rotate in the same direction. अगर दो पैरेलल शाफ्ट को आपको सेम डायरेक्शन में रोटेट कराना हो तो आप ओपन बेल्ट ड्राइव का यूज करेंगे, ये ध्यान रखना, ये मेन पॉइंट है इसके अंदर बस। अगर सेम डायरेक्शन में रोटेट कराना है तो ओपन बेल्ट ड्राइव का यूज होगा, ये ध्यान रखना है, ठीक है नहीं। When the shaft are for far apart, यानी अगर शाफ्ट आपकी दूरी पर है तो the lower side of the belt should be the tight side and the upper side must be the slack side. तो नीचे वाली साइड आपकी टाइट साइड होनी चाहिए, ऊपर वाली स्लैक साइड होनी चाहिए। कोशिश हम ये करें कि नीचे वाली साइड आपकी टाइट साइड हो, ऊपर वाली साइड आपकी स्लैक साइड हो, उसी तरह से मोशन को रखें, उसी तरह से सिस्टम को बनाएं।
क्योंकि ऊपर वाली साइड को स्लैक साइड रखने से फायदा होता है। क्या फायदा होता है वो मैं आपको बताऊंगा। This is because when the upper side become the slack side it will sag due to its own weight and thus increase the arc of contact. देखिए क्या होगा कि जब आपकी स्लैक साइड होगी भाई इस पर ग्रेविटेशनल फोर्स भी लगेगा, तो ये वेट की वजह से नीचे की ओर रहेगी नहीं भाई, ये ऐसे तो रहेगी नहीं, ये ऐसे रहेगी, ऐसे रहेगी नहीं रहेगी। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पर एक स्लोप बन रहा है, तो जब ये स्लोप इस तरह का बनेगा तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट बढ़ जाएगा, ये बेल्ट इसके कॉन्टैक्ट में ज्यादा आएगी क्योंकि ये नीचे की तरफ जाएगी। और जब यहाँ पर आर्क ऑफ कॉन्टैक्ट बढ़ेगा बच्चों तो क्या होगा, ऑटोमेटिक जो आपकी ये बेल्ट है इसके अंदर टेंशन इंक्रीज हो जाएगी। तो टेंशन को इंक्रीज करने के लिए हम कोशिश करते हैं कि ऊपर की तरफ स्लैक साइड रहे। अगर नीचे की तरफ स्लैक साइड होगी तो आपका आर्क ऑफ कॉन्टैक्ट ऑटोमेटिक कम हो जाएगा, ठीक है नहीं। आपकी जो बेल्ट होगी वो ऊपर की तरफ तो जाएगी नहीं, वो नीचे की तरफ मूव करेगी। स्लैक साइड जब नीचे की तरफ लटकी रहेगी तो यहाँ से इसको इसका कॉन्टैक्ट होगा वो कम हो जाएगा। तो कॉन्टैक्ट को ज्यादा करने के लिए हम स्लैक साइड को ऊपर लेने की कोशिश करते हैं। ये था फायदा ऊपर वाली साइड को स्लैक साइड लेने का, ठीक है नहीं। दूसरी बात, दूसरी बात ये आती है बच्चों, यहाँ पर आप डायग्राम देखिए, ये ओपन बेल्ट ड्राइव का डायग्राम है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपकी शाफ्ट इस तरह से क्लॉकवाइज घूम रही है और ये भी आपकी क्लॉकवाइज रोटेट कर रही है। इसमें सीधे सीधे आप इस तरह से शाफ्ट को क्या कर देंगे, जो आपकी बेल्ट होगी उसे इस तरह से क्रॉस ओवर कर देंगे दोनों पुली के ऊपर और आपकी शाफ्ट सेम डायरेक्शन में रोटेट होने लगे, ठीक। अब सेकंड आती है क्रॉस बेल्ट ड्राइव। अब ये क्रॉस बेल्ट ड्राइव कहाँ यूज होती है भाई? क्रॉस बेल्ट ड्राइव आपकी वहां यूज होगी जहां पर एक शाफ्ट तो आपकी क्लॉकवाइज घूम रही है और आपको दूसरी शाफ्ट को एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है, आपको डायरेक्शन ही चेंज करनी है शाफ्ट की। उस केस में आप कौन सी यूज करेंगे? क्रॉस बेल्ट ड्राइव यूज करेंगे, ये ध्यान रखना है। तो देखिए this type of belt drive, the type is employing when two parallel shaft have to rotate in the opposite direction. जब आपको दोनों पैरेलल शाफ्ट को अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट कराना हो, जो एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करे, तब आप क्रॉस बेल्ट ड्राइव का यूज करेंगे, ये ध्यान रखना है, ठीक है नहीं। तो at the junction where the belt cross it rubs against itself and wear off. अब जब इस तरह का सिस्टम बनाऊंगा तो इस तरह के सिस्टम में ऐसा भी हो सकता है कि आपकी बेल्ट आपस में रगड़ खाने लगे, आपकी बेल्ट आपस में मिलने लगे और वहां से टूटने की कोशिश करने लगे। अभी डायग्राम समझाऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। तो उसके लिए हम क्या करते हैं बच्चों, उसके लिए हम जो बेल्ट पर पुली लगाते हैं उस पुली को ऐसे पैरेलली ना रख के थोड़ा सा इस तरह से हल्का सा एंगल में रख लेते हैं। यानी एक तो जैसे मान लीजिए एक आपकी बेल्ट ये है भाई, एक बेल्ट आपकी देखिए आप ध्यान से समझिएगा। इसके लिए हम क्या करते हैं बच्चों, जैसे आपकी एक शाफ्ट ये है, एक शाफ्ट ये है, तो इस शाफ्ट पर आपने यहाँ पर पुली चढ़ाई, तो यहाँ पर जब मैं पुली चढ़ाऊंगा तो बिल्कुल इसके सामने नहीं होगी, थोड़ा सा इससे इधर उधर हटके होगी, जिससे कि आपकी बेल्ट आपस में टच ना करे। कैसे, देखिए यहाँ पर इस तरह का डायग्राम बनेगा आपका। ये ड्राइवर पुली, ये ड्राइवर पुली। आपको बेल्ट ऊपर से ऊपर नहीं ले जानी, ऊपर वाला सिरा नीचे लेके जाना है और नीचे वाला सिरा ऊपर लेके जाना है। बात समझ में आ गई नहीं? जो नीचे जा रहा था ओपन में वो ऊपर चला गया, जो ऊपर जा रहा था वो नीचे चला गया। तो यहाँ पर बेल्ट के मिलने के चांस बने रहते हैं कि यहाँ पर बेल्ट आपस में रगड़ ना खाने लगे, ये रगड़ खाएगी तो टूट भी सकती है। तो उससे बचने के लिए बच्चों हम क्या करेंगे, उससे बचने के लिए हम यहाँ पर थोड़ा सा, मैंने बताया था कि पुली के बीच में थोड़ा सा आमने सामने न रख के, जैसे ये ऐसे सामने एक दूसरे के सामने हो गई तो थोड़ा सा ऐसे कर लेंगे। जब थोड़ा सा ऐसे करेंगे तो बेल्ट आपकी आपस में टच नहीं करेगी। क्लियर है नहीं? तो ये है आपका क्रॉस बेल्ट ड्राइव, जब आपको दोनों शाफ्ट एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करानी है। थर्ड आपकी आती है स्टेप कोन पुली और स्पीड कोन ड्राइव। अब इसका देखिए ये कहां पर यूज होती है, क्या इसका फायदा है, कहां पर इसे इसे यूज करते हैं। स्टेप कोन पुली आपको वहां पर यूज करेंगे जहां पर बच्चों हमें बार बार स्पीड को चेंज करना होता है। आपको बार बार क्या करना पड़े, जैसे आप कोई लेथ मशीन पर काम करते हैं, लेथ मशीन पर इसका यूज होता है, lathe machine, drilling machine, milling machine, इन सभी पर जो है जो पुली लगी हुई होगी, जो पावर ट्रांसफर होती है वो स्पीड कोन ड्राइव या स्टेप कोन पुली होती है। इसमें बच्चों क्या होता है, इसमें एक शाफ्ट इधर है, दूसरी शाफ्ट इधर है, तो दोनों शाफ्ट पर जो पुली होंगी वो एक से ज्यादा होंगी, पुली एक से ज्यादा होंगी दोनों शाफ्ट पर। तो एक सा एक पुली से दूसरी पुली पर हम शाफ्ट को ट्रांसफर करते रहते हैं, जो आपकी बेल्ट है उसे ट्रांसफर करते रहते हैं। सॉरी, शाफ्ट तो वहीं रहेगी आपकी, पुली के ऊपर जो बेल्ट चढ़ी हुई है वो बेल्ट बार बार पुली को चेंज करती रहेगी। जब आपको स्पीड को चेंज करना होगा आप तभी उस पुली को दूसरी, तभी सॉरी उस तभी उस बेल्ट को दूसरी पुली पर ट्रांसफर कर देंगे। स्पीड के हिसाब से आप बेल्ट को पुली पर ट्रांसफर करते रहेंगे। कैसे देखिए, यहां ध्यान से देखिएगा, इधर देखिए एक शाफ्ट आपकी ये है, ध्यान से देखना बच्चों, एक शाफ्ट आपकी ये है, एक शाफ्ट आपकी ये है। इस शाफ्ट पर देखिए जो पुली है आपकी तीन पुली है, एक पुली ये रही है, दूसरी पुली ये, तीसरी पुली ये। अब देखिए ये सामने दूसरी शाफ्ट है, तो जो ये बड़े वाली पुली है, बड़े वाली पुली के सामने छोटी पुली लगी हुई होगी, ये बीच वाली के सामने बिल्कुल इक्वल लगी हुई होगी, जितने साइज की पुली ये होगी उतने साइज की ये होगी। और यहाँ पर जो छोटे वाली पुली लगी है इसके सामने बड़े वाली पुली लगी है। यानी इस तरह से होगी बच्चों। ये भी ध्यान रखना है कि इसका रेडियस और इसकी रेडियस, इन दोनों की रेडियस का सम इन दोनों की रेडियस के सम के इक्वल होगा और इन दोनों की रेडियस के सम के इक्वल होगा। यानी आमने सामने वाली दोनों पुली की रेडियस का जो सम होगा वो सभी का इक्वल होगा।
जो उनका सम आएगा। क्यों? क्योंकि जो बेल्ट है आपकी, अगर इसकी जो रेडियस होगी वो बच्चों कम ज्यादा हो गई तो आपकी बेल्ट अपने आप लूज हो जाएगी। तो बेल्ट आपकी टाइट, एक ही बेल्ट काम आती रहे, उसके लिए आपको इसका और इसका, इन दोनों की रेडियस का सम इक्वल रखना पड़ेगा। एक ही बेल्ट आपकी ट्रांसफर होती रहेगी। अब आप देखिए, यह है ड्राइवर पुली, यह है ड्राइवर, यहां से पावर को यहां ट्रांसफर करना है। अब फिलहाल जो बेल्ट है आपकी ये बड़ी पुली पर चढ़ी हुई है ड्राइवर पर, और यहां पर छोटी पुली पर। तो यहां से बच्चों यहां जब पावर ट्रांसफर होगी आपकी तो कैसी होगी, जब यहां से यहां आपकी पावर ट्रांसफर होगी बच्चों तो ये ज्यादा आरपीएम से होगी, यहां आरपीएम कम होगी, यहां आरपीएम ज्यादा होगी, आपकी ये वाली शाफ्ट तेज घूमेगी। अगर यही बेल्ट आप यहां पर इस पर क्रॉस ओवर कर दें और इधर इस पर क्रॉस ओवर कर दें तो दोनों का साइज सेम है। तो जब दोनों का साइज सेम होगा बच्चों क्या होगा, जितनी आरपीएम इसकी होगी उतनी आरपीएम इसकी होगी। और हमें मान लिया आरपीएम को कम करना है तो हम इस बेल्ट को यहां पर शिफ्ट कर देंगे, चलते चलते ही शिफ्ट हो जाती है, मशीन को बंद करने की आवश्यकता नहीं पड़ती, मशीन चलते चलते आप इसे यहां से यहां शिफ्ट कर देंगे तो क्या होगा बच्चों, तो बच्चों इसकी आरपीएम जो है, इसकी आरपीएम आपकी क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी, और इसकी आरपीएम आपकी कम हो जाएगी। तो इस तरह से हम मशीन जहां पर आपको बार बार स्पीड चेंज करनी पड़ती है वहां पर इस तरह से स्टेप कोन पुली का यूज कर लेते हैं। देखिए इस तरह की पुली रहती है, जरूरी नहीं कि तीन ही पुली हो, दो तीन चार पांच छह सात कितनी भी पुली हो सकती है आपकी, इस तरह की पुली रहती है। ठीक है बच्चों, अब आपका आता है fourth, fast and loose pulley drive. Fast and loose pulley drive. अब आप देखिएगा fast and loose pulley drive का यूज कहां होता है बच्चों। Fast and loose pulley drive का यूज वहां होता है बच्चों, मान लिया आपके एक ड्राइवर शाफ्ट है, एक ड्राइवन शाफ्ट है, आपको ड्राइवन शाफ्ट के रोटेशन को रोकना है, ड्राइवन शाफ्ट पर जो पावर ट्रांसफर हो रही है आपको पावर ट्रांसफर नहीं करनी है, आपको उसे स्टॉप करना है। तो आप जो ड्राइवर शाफ्ट है, ड्राइवर शाफ्ट को बिना रोके, ड्राइवर शाफ्ट को बिना रोके आप क्या कर सकते हैं, ड्राइवन शाफ्ट को रोक सकते हैं। यह काम होता है जी fast and loose pulley drive का। अब इसमें देखिए क्या होगा बच्चों, डायग्राम से आपको समझ में आएगा। इसमें यह है आपकी ड्राइवर पुली, इस पर जो पुली होगी उसका साइज बड़ा होगा, बड़े का मतलब फैला हुआ होगा अच्छा खासा, यानी ये बेल्ट यहां पर इधर उधर मूव कर सकती है, ठीक है नहीं। इस पर आपका जो साइज होगा बड़ा रहेगा थोड़ा सा। अब यहां पर जो ड्राइवन पुली है इस पर आपकी दो पुली लगी हुई होंगी, एक को कहेंगे लूज पुली, एक को कहेंगे फास्ट पुली। अब जब आपको पावर ट्रांसफर करनी है तो आपकी जो बेल्ट होगी वो यहां पर जो ड्राइवन पुली की ड्राइवन पुली है, ड्राइवर ड्राइवर पुली से फास्ट पुली से कनेक्टेड होगी। फास्ट पुली जब रोटेट करेगी तो आपकी शाफ्ट भी रोटेट करेगी, क्लियर है नहीं। और अब आपको रोकना है, आपको क्या करना है, ड्राइवर शाफ्ट को रोकना है, ड्राइवर जो ड्राइवन शाफ्ट है उसे रोकना है और ड्राइवर शाफ्ट को नहीं रोकना, ये आपकी ऑटोमेटिक चलते रहे। तो आप क्या करेंगे, आप इस बेल्ट को बच्चों यहां पर ट्रांसफर कर देंगे।
ये बेल्ट आपकी यहाँ ट्रांसफर हो जाएगी। तो जब आपकी बेल्ट ट्रांसफर हो जाएगी तो ड्राइवर पुली घूमती रहेगी, ये शाफ्ट भी घूमती रहेगी। इधर जो ये लूज पुली है, लूज पुली तो रोटेट करती रहेगी लेकिन शाफ्ट रोटेट नहीं करेगी। इसका कनेक्शन इससे ऐसे होगा कि इससे थोड़ी सी लूज होगी, लूज ऐसी रहेगी कि पुली का रोटेशन चलता रहेगा लेकिन शाफ्ट के अंदर रोटेशन नहीं होगा। तो आप मशीन के चलते चलते क्या कर सकते हैं, ड्राइवन शाफ्ट को बंद या यानी ऑन या ऑफ कर सकते हैं। अगर आपने इस पुली पर ट्रांसफर कर दिया तो ये शाफ्ट आपकी रोटेट करती रहेगी, इधर आपने रोटेट, इधर आपने शिफ्ट कर दिया तो आपकी जो शाफ्ट है वो रोटेशन देना या पावर देना बंद कर देगी। ये काम होता है आपका fast and loose pulley drive का। एक आता है जोकी पुली ड्राइव। क्या आता है जी? जोकी पुली ड्राइव। अब जोकी पुली ड्राइव देखो क्या होता है। अभी मैंने आपको एक बात बताई थी बच्चों कि आपका जो टेंशन होगी, जो आपकी रोप के अंदर या आपकी जो बेल्ट आपने चढ़ाई है उस बेल्ट के अंदर जो टेंशन होगी वो किस पर डिपेंड करेगी? वो डिपेंड करेगी आर्क ऑफ कॉन्टैक्ट। आपका जो कॉन्टैक्ट एंगल है वो कितना बन रहा है, आपकी बेल्ट और पुली कितने कॉन्टैक्ट में है, ठीक है नहीं। लेकिन अगर कॉन्टैक्ट एंगल ज्यादा कम हो जाए, कॉन्टैक्ट एंगल कम कब होगा? जब शाफ्ट के बीच की डिस्टेंस कम हो जाएगी। अगर शाफ्ट के बीच की डिस्टेंस कम हो जाएगी तो कॉन्टैक्ट एंगल कम हो जाएगा। या जो पुली का साइज है वो छोटा है, पुली आपकी छोटे साइज की है, तब भी कॉन्टैक्ट कम रहेगा। तो उस केस में कॉन्टैक्ट एंगल बढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं, हम यूज करते हैं जोकी पुली का। तो जिधर आपकी स्लैक साइड होती है, जिधर आपकी बेल्ट लूज रहती है, जहां पर टेंशन कम होती है, वहां पर टेंशन को बढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं, लूज या जोकी पुली ड्राइव का यूज करते हैं। अब जोकी पुली ड्राइव का यूज कैसे होगा देखिए बच्चों, यहां पर यह है आपका, ठीक है नहीं, ये जो आपको यहां पर दिख रहा है बच्चों ये है ड्राइवर, ये क्या है ड्राइवर, और ये है ड्राइवर। तो मैंने आपको बताया था कि ड्राइवर से ड्राइवर की ओर जाते हुए जो पुली होगी वो क्या होगी, वो आपकी टाइट होगी। और ड्राइवर से ड्राइवर की ओर जाती हुई पुली जो होगी, जो आपकी बेल्ट होगी, वो क्या होगी आपकी, वो स्लैक होगी। तो आप देखिए अगर मैं इस यहाँ से ये पुली जो मैंने लगाई है, इस पुली को लगाने से आपकी बेल्ट, भाई ये तो ऐसे जाती, यहां से आ रही थी, यहां से आती आती ये ऐसे निकल जाती, ऐसे ऐसी तो जाती नीचे, ये स्लैक साइड थी, तो यहां पर कॉन्टैक्ट कम था, मैंने यहां पर पुली लगा के अब आपकी पुली ऐसे चली गई। आपकी पुली को ऐसे जाने से देखिए यहां पर आपका एंगल इंक्रीज हो गया, ये कॉन्टैक्ट बढ़ गया, इधर ये वाला कॉन्टैक्ट आपका बढ़ गया पुली से, ठीक है नहीं। तो यहां हम क्या करेंगे, जब आपका कॉन्टैक्ट एंगल कम हो और शाफ्ट के बीच की डिस्टेंस कम हो, तो कॉन्टैक्ट एंगल को बढ़ाने के लिए, रस्सी में टेंशन ज्यादा करने के लिए आप एक छोटी सी जोकी पुली, जिसे आइडलर पुली भी कहते हैं, उसका यूज कर लेंगे, जिससे रस्सी के अंदर ऑटोमेटिक टेंशन आपकी इंक्रीज हो जाएगी। तो ये एक फायदा होता है बच्चों आपका जो कि पुली का। तो पांच तरह के आपके ड्राइव सिस्टम थे, पांचों मैंने आपको बता दिए। अब बात करता हूं एडवांटेज। एडवांटेज क्या है? सबसे पहला एडवांटेज बच्चों ये है, easily install and easily remove. आप बेल्ट को इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं, इजीली उसे हटा भी सकते हैं, कोई टफ काम नहीं है, ठीक है नहीं। दूसरा है the price of the belt drive is low. Price बहुत कम है। जब बेल्ट ड्राइव सिस्टम आता है, पुली आती है, बेल्ट आती है, बहुत कम पैसों में आ जाती है, गियर बल्कि महंगे आते हैं, ठीक है नहीं, तो आपका लो प्राइस में ही काम हो जाता है। थर्ड है सिंपल इन कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन में सिंपल है, गियर बनाने में बड़ा टाइम लगता है, मशीनें लगती है, डिजाइन बनता है, इसमें ज़्यादा हमारा कंस्ट्रक्शन टफ नहीं रहता। नेक्स्ट आता है maintenance cost is low. Maintenance cost तो जीरो है, ज़्यादा किसी, कोई किसी तरह की लुब्रिकेंट की आवश्यकता नहीं है, टूट फूट इसमें होनी नहीं है, ठीक है नहीं, आराम से आपकी बेल्ट आराम से चल जाती है, कोई दिक्कत नहीं। नो एडिशनल लुब्रिकेंट, किसी तरह की लुब्रिकेंट की आवश्यकता नहीं है। It can transfer power vertically, horizontal, incline. आपको वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल, इंक्लाइन कैसे भी पावर ट्रांसफर करनी हो, सभी तरह की पावर को ट्रांसफर कर देगी। पावर कंजप्शन इज लो, जब पावर कंजप्शन होगी वो लो होगा, इसके अंदर किसी भी तरह का कोई लॉस ज़्यादा इसके अंदर नहीं होगा, ठीक है। डिसएडवांटेज भी है कुछ, डिसएडवांटेज सबसे बड़ा यही है कि power loss due to slip and creep. अगर बेल्ट आपकी टूट गई या बेल्ट आपकी जो है स्लिप हो गई तो पावर आपकी क्या हो जाएगी, पावर आपकी बच्चों लॉस हो जाएगी, क्योंकि मान ले बेल्ट टूट गई तो ड्राइवर पुली घूमती रहेगी, पावर आपकी ट्रांसफर ही नहीं होगी। सबसे बड़ी दिक्कत इसकी ये आती है। स्लिप होने का सबसे बड़ा इसमें ड्रॉबैक है। क्रीप क्या होता है? क्रीप होता है बच्चों जब आपकी बेल्ट घूमती रहेगी तो घूमते घूमते वो गर्म हो जाती है, तो हीट होने की वजह से क्या होगा, हीट होने की वजह से आपकी बेल्ट टूट भी सकती है या वो स्लिप भी हो सकती है हीट होने की वजह से, ये ध्यान रखिएगा। Not use for a very short distance, very short distance में बेल्ट ड्राइव का यूज नहीं हो सकता, वहां पर हमें फिर गियर ही यूज करना पड़ता है, ठीक। Longer life is not possible, ज्यादा लंबे समय तक नहीं चलती आपकी बेल्ट, चलते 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 कुछ समय बाद घिस जाती है, फिर आपको बेल्ट को यूज करना पड़ता है, पुली वही चल जाती है, बेल्ट को आपको चेंज करना पड़ता है। Chance of breaking are more, अगर आप इसके अंदर मान लिया लिमिट से ज़्यादा टेंशन हो जाए तब भी दिक्कत है, तो टूट सकती है, ठीक है नहीं, तो टूटने के चांस भी बने रहते हैं बेल्ट के। उसके बाद operation temperature limited minus thirty five to eighty five degree centigrade. अगर आपका टेम्परेचर माइनस थर्टी फाइव से कम हो गया और एट्टी फाइव डिग्री से ज़्यादा हो गया तो आपकी जो बेल्ट है वो फेल हो जाएगी, उसके टुकड़े टुकड़े टूट जाएगी वो बिल्कुल, ठीक है नहीं, ये ध्यान रखना है। अब बात आती है एप्लीकेशन की। एप्लीकेशन देखिए कहाँ कहाँ है इसके। एक तो पावर ट्रांसफर करने के लिए, कहीं भी किसी भी इंडस्ट्री में पावर को ट्रांसफर करना हो जहाँ शाफ्ट की डिस्टेंस ज़्यादा हो वहाँ आप कर सकते हैं। मिल इंडस्ट्री, मिल इंडस्ट्री जैसे आटा चक्की, तो बड़े बड़े जो मिल है, जैसे आपने देखो कभी पैकिंग के आटे आते हैं, मैदा आता है, मसाले आते हैं, सभी जगह इसका यूज होता है। और कन्वेयर में यूज होता है, कहाँ यूज होता है? कन्वेयर में। कन्वेयर आपने देखो, कन्वेयर क्या करती है, एक बेल्ट होती है वो चलती रहती है, हम उस बेल्ट पर सामान रखते हैं, वो सामान एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंच जाता है, उसे कहते हैं कन्वेयर। कन्वेयर में बेल्ट ड्राइव सिस्टम का ही यूज होता है। तो बच्चों ये सारे सिस्टम हैं आपके।
जिसमें हम जो है बेल्ट ड्राइव का यूज करते हैं। तो बेल्ट ड्राइव क्या है, कितने टाइप्स की है, एप्लीकेशन क्या है, डिसएडवांटेज क्या है एप्लीकेशन और आपके जो है एडवांटेज क्या है, सब चीज़ें मैंने आपको बता दी। तीसरा चैप्टर इसी के साथ आपका फिनिश होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे बच्चों मेजरमेंट नए चैप्टर के साथ। तब तक पढ़ते रहें, वीडियो को शेयर करते रहें, लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें बच्चों। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, धन्यवाद।